दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल PK EDUCATOR में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो आपकी यूपी scholarship है शैक्षिक सत्र 2021 की, वो 28 नवंबर से आपके खातों में आना स्टार्ट हो जाएगी। तो किन छात्रों की आएगी और किन छात्रों की अभी नहीं आएगी, इसकी पूरी डिटेल आपको वीडियो में मिल जाएगी। साथ ही आपको बता देंगे कि करेक्शन डेट का क्या रोल है, ये जो आनी थी ये 16 से 26 करेक्शन डेट क्यों नहीं आई। और साथ ही दोस्तों इस शादी की वजह से घर में कुछ बिजी रहा मैं, 8 से 10 दिन अपडेट नहीं मिल पाई, इसके लिए सॉरी। तो अब रेगुलर अपडेट आपको मिलेंगे। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि हमारी सारे लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट।
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए अब व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब, अब चाहे आपका मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी किसी का भी सवाल हो, तुरंत आपको मिलेगा Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सअप पर। आपको करना क्या है, नंबर सेव करिए 8400400400 अपने व्हाट्सअप पर। उसके बाद आपको चैट ओपन करके अपने जो भी सवाल है उसकी फ़ोटो खींचो, crop करो और उसको send कर दो। तुरंत 5 second के अंदर Video Solution. सभी क्लास के लिए 6 से 12 IIT-JEE NEET और सभी State Boards छात्रों के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो अभी सेव करें और अपने सभी Doubt को out करें।
तो दोस्तों देख लीजिए आपकी स्क्रीन पर न्यूज़ है, अमर उजाला की ये न्यूज़ है। 15 लाख छात्रों को 30 नवंबर तक वजीफा देगी सरकार। और ये किन छात्रों को मिलेगा, ये उन छात्रों को मिलेगा, देखिए 28 अक्टूबर तक आवेदन करने वाले विद्यार्थियों को मिलेगा फ़ायदा। तो यहाँ पर मैं क्लियर कर दूँ कि ये थोड़ा सा प्रिंट करने में मिस प्रिंट हो गया है। 28 अक्टूबर तक नहीं, मतलब 25 अक्टूबर तक जिन्होंने फॉर्म फिल कर दिया था कंप्यूटर से ऑनलाइन सबमिट, और 28 अक्टूबर तक उनका कॉलेज से फॉरवर्ड हो गया था, उन छात्रों की 30 नवंबर से scholarship आना स्टार्ट हो जाएगी। हेडलाइन भी आप देख सकते हैं, 15 लाख छात्रों को 30 नवंबर तक वजीफा देगी सरकार। ठीक है, पूरी न्यूज़ आपको देखिए यहाँ पर बताएँ। और साथ ही जो इशू है वो क्या हो रहा है कि विश्वविद्यालयों के जो रिजल्ट हैं वो घोषित नहीं हुई अभी तक, जिस वजह से दिक्कत आ रही है। चलिए पूरी न्यूज़ आपको पढ़ के बता देते हैं कि प्रदेश सरकार 30 नवंबर तक 15 लाख छात्रों को वजीफा देगी। लक्ष्य 51 लाख छात्रों का यो-, छात्रों को योजना का लाभ देने का है। देखिए 51 लाख छात्रों को लक्ष्य टारगेट बनाया है सरकार ने कि 51 लाख छात्रों को scholarship दी जाए, लेकिन 30 नवंबर तक केवल 15 लाख छात्रों को मिल पाएगी। इसका कारण क्या है कि लेकिन कई विश्वविद्यालयों के रिजल्ट घोषित न होने से दिक्कत आ रही है। शिक्षण संस्थानों ने भी बड़ी संख्या में छात्रों के आवेदन अग्रसारित नहीं किए हैं। देखिए वही बात आ गई कि छात्रों ने तो फॉर्म 25 अक्टूबर तक सबमिट कर दिए थे, लेकिन कॉलेज वालों ने 28 अक्टूबर तक फॉर्म फॉरवर्ड नहीं किए, और जिनके फॉर्म फॉरवर्ड कॉलेज से नहीं हुई 28 अक्टूबर तक, उनको नवंबर में scholarship नहीं मिल पाएगी। शेष छात्रों को अगले चरण में भुगतान होगा। राज्य सरकार अनुसूचित जाति व जनजाति के छात्रों को 2.5 लाख रुपए तक और अन्य वर्गों को 2 लाख रुपए तक सालाना आमदनी होने पर छात्रवृत्ति के साथ शुल्क भरपाई की सुविधा देती है।
चालू वित्त वर्ष में सीएम ने 30 नवंबर तक भुगतान के निर्देश दिए हैं ताकि छात्रों को फीस अपनी फीस भरने में कोई दिक्कत ना हो। जिन छात्रों ने 28 अक्टूबर तक आवेदन कर दिया है वे भुगतान के पहले चरण में शामिल होंगे। इस चरण में शामिल विद्यार्थियों के खातों में 27 से 30 नवंबर के बीच राशि भेजी जाएगी, यानी 27 नवंबर से छात्रवृत्ति आपके खातों में आना स्टार्ट हो जाएगी। समाज कल्याण विभाग के मुताबिक अब तक 15 लाख छात्रों का डाटा ओके हो चुका है। बड़ी संख्या में विद्यार्थी ऐसे हैं जिनका शिक्षण संस्थानों ने डाटा तो फॉरवर्ड कर दिया है पर उनका रिजल्ट घोषित नहीं हुआ है। नतीजतन ये छात्र पहले चरण में शामिल नहीं हो सके। काफ़ी छात्रों का डाटा संस्थान स्तर पर रुका है। विभाग इसके कारणों की भी पड़ताल करा रहा है। तो लगभग 15 लाख छात्रों का डाटा ओके है, समाज कल्याण विभाग ने बताया। और 15 लाख छात्रों का जो डाटा ओके है तो उन 15 लाख छात्रों को 27 नवंबर से scholarship मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ तो दोस्तों ये थी न्यूज़। और बात करें करेक्शन के बारे में अगर, तो अगली वीडियो जो होगी वो करेक्शन के बारे में हम आपको क्लियर कर देंगे कि ये करेक्शन डेट क्यों नहीं ओपन हुई है, 16 से 26 के बीच कब होगा सभी छात्रों का। अब देखिए जो करेक्शन होगा उसमें फर्स्ट चरण सेकंड शिफ्ट का कोई रोल नहीं रह जाएगा, सभी छात्रों का साथ में करेक्शन होगा। तो उसकी डेट आपको पूरा जो भी करेक्शन के बारे में जो भी न्यूज़ है वो अगली वीडियो में कर देंगे। अगर इस वीडियो में बात करते हैं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।